किसान भाइयों, मैं हूं कृषि विशेषज्ञ और मैं आप सभी को स्वागत करता हूं खेतीबाड़ी से जुड़ी इस YouTube channel Unnat Farming में। किसान भाइयों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको मिर्च और टमाटर की नर्सरी की पूरी ट्रेनिंग कराने वाला हूं। मैं आपको एक एक स्टेप करके दिखाऊंगा कि प्रो ट्रे में नर्सरी हम लोग कैसे तैयार करते हैं, इसलिए आपको इस वीडियो के अंत तक बने रहना है। आशा करता हूं कि इस वीडियो को देख लेने के बाद आपको प्रो ट्रे में नर्सरी तैयार करने में किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होने वाली है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रो ट्रे नर्सरी तैयार करने में हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता होने वाली है, जरूरत पड़ने वाली है। तो प्रो ट्रे नर्सरी तैयार करने के लिए सबसे पहले हमें प्रो ट्रे चाहिए और ध्यान रहे कि जब आप प्रो ट्रे लेंगे तो ये 108 सेल वाला प्रो ट्रे ही आप लेंगे। ग्रोइंग मीडिया में cocopeat और वर्मी कंपोस्ट यानी कि केचुआ की खाद, बीज, फंजीसाइड यानी कि फफूंदनाशी और एक रोज़ केन और साथ ही साथ एक स्ट्रक्चर जहां पे हम लोग नर्सरी तैयार करने वाले हैं। सबसे पहले आपको cocopeat ब्लॉक को भिगो देना है। मैं आपको बता दूं कि जो cocopeat ब्लॉक होता है वो अपने से 5 गुना ज़्यादा पानी सोखता है, इसलिए आपको इसे बड़े बर्तन में भिगो देना है। फिर इसे आप इस प्रकार से निचोड़कर पानी से निकाल लें और थोड़ा सूखने दें, जिससे कि जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। मगर इस बात का ध्यान रहे कि इस cocopeat को धूप में से 5 से 10 मिनट के लिए ही रखें, उससे ज़्यादा समय के लिए आप इसे नहीं रखेंगे। उसके बाद इस cocopeat को आप एक बर्तन में ले लें और इसमें केचुए की खाद यानी कि वर्मी कंपोस्ट मिला लें। अब बात आती है कि वर्मी कंपोस्ट और cocopeat हमें किस रेशियो में लेना चाहिए, यानी कि किस अनुपात में लेना चाहिए। तो मैं आज आपको एक रफ आइडिया दे देता हूं। इसके लिए आप 5 KG cocopeat ब्लॉक में 10 से 15 KG वर्मी कंपोस्ट यानी कि केचुए की खाद मिलाकर ग्रोइंग मीडिया तैयार कर लें। आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ग्रोइंग मीडिया कुछ इस प्रकार से तैयार हो गया है। ग्रोइंग मीडिया तैयार हो जाने के बाद ग्रोइंग मीडिया को आप प्रो ट्रे में कुछ इस प्रकार से भर लें। अब समय आता है सीड सोइंग का, यानी कि बीज बोने का। बीज में हमें ये ध्यान रखना है कि जो बीज हम लोग ले रहे हैं वो उपचारित होना चाहिए, यानी कि सीड ट्रीटमेंट किया होना चाहिए किसी भी फंजीसाइड यानी कि फफूंदनाशी से। जो हम लोग बाजार से बीज खरीदते हैं जो पैकेट में होता है उस वो जनरली ट्रीटेड होता है, उसमें आप देखिएगा उसमें लिखा हुआ रहता है ट्रीटेड विद this chemical. अगर बीज उपचारित नहीं है तो इसे आपको अवश्य उपचार कर लेना है। इसके लिए आप कोई फंजीसाइड ले, जैसे कि आप नेटिवो ले सकते हैं। इसकी 2 ग्राम की मात्रा प्रति केजी सीड की दर से लें और सीड का ट्रीटमेंट कर लें। इसके बाद आप उसको सोविंग करना है। किसान भाइयों, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि टमाटर और मिर्च में लीफ कर्ल यानी कि कुकड़ा रोग एक बहुत बड़ी समस्या होती है और इससे बचाव के लिए अगर हम सीड ट्रीटमेंट करते हैं तो बहुत ज़्यादा हमें लाभ देखने को मिलता है।
इसके लिए आपको इमिडाक्लोप्रिड 17.8 एस एल 2 मिलीलीटर प्रति केजी बीज की दर से लेना है और बीज उपचार कर लेना है। इसके बाद आपको प्रो ट्रे में ग्रोइंग मीडिया भर लेना है। ग्रोइंग मीडिया आपको अच्छे से भरना है, कोई गैप नहीं होना चाहिए। ग्रोइंग मीडिया भरने के बाद आप इस प्रकार से इसमें होल बना लीजिए। ध्यान रहे कि ये जो गड्ढे हैं, ये जो होल है वो ज़्यादा गहरे ना हो। अगर गड्ढे गहरे हो गए तो बीज जर्मिनेशन में ज़्यादा समय लगता है और बीज सड़ भी जाते हैं, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आपको प्रति सेल एक बीज आपको बोना है। उसके बाद आपको ग्रोइंग मीडिया से कुछ इस प्रकार से प्रो ट्रे को अच्छे से भर लेना है। ये प्रोसेस हो जाने के बाद हमें प्रो ट्रे को कवर करना पड़ता है। इसके लिए हम प्लास्टिक की शीट लेते हैं और उसमें 10-10 प्रो ट्रे का बंडल तैयार कर लेते हैं। हम इस प्रकार से प्रो ट्रे को एक के ऊपर एक रख लेते हैं। ध्यान रहे, हमें बीज बोने के बाद इसमें किसी प्रकार की कोई सिंचाई नहीं करना है। हमें इस प्रकार से बंडल बना करके रूम के अंदर में अंधेरे में रख देना है। ऐसा करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि सीड जर्मिनेशन के लिए हमें डार्क पीरियड देना होता है, यानी अंधेरा देना होता है। और प्लास्टिक में कवर करने का फ़ायदा ये है कि जो ग्रोइंग मीडिया में मॉइस्चर होता है वो नमी बनी हुई रहती है और अंधेरा भी प्रोवाइड करता है। तो प्लास्टिक से कवर करने का ये फ़ायदा है और टेम्परेचर भी अच्छा मेंटेन रहता है, जिससे जर्मिनेशन जल्दी होता है। तो इस प्रकार से हमें बंडल बना लेना है और 4 से 5 दिनों के लिए रूम के अंदर अंधेरे में रख देना है। ध्यान रहे कि हमें ये देखते रहना है कि जर्मिनेशन हो रहा है या नहीं। जैसे हमें दिखे कि जर्मिनेशन हो रहा है तो सारी प्रो-ट्रे को बाहर निकाल कर नर्सरी में रख देना है, जिससे इसका आगे का ग्रोथ हो। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये 5 दिनों के बाद ये जर्मिनेशन हो गया था, जिसे हमने बाहर निकाल कर नर्सरी में रख दिया है। आप देख सकते हैं किस तरीके से सीड जर्मिनेट किए हैं। ये टमाटर की नर्सरी है जिसे हमने 5 दिन पहले बोया था। अब देख रहे हैं कि बहुत सारा ट्रे सूख भी गया है। तो अब हम इस पे पहला सिंचाई अभी करना है। इससे पहले हमने कोई सिंचाई नहीं किया था। पहला सिंचाई हमें अब करना है। इसे निकालने के बाद हमें अब इसे सिंचाई करना होगा। और सिंचाई करने के लिए हमेशा रोज़ केन का ही उपयोग करना है। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये रोज़ केन से हम इस पे सिंचाई कर रहे हैं। इससे काफ़ी सुविधा होती है सिंचाई करने में और समय भी कम लगता है। एक बात का ध्यान देना है कि हमें डेली सिंचाई करना है, हमें ये सूखने नहीं देना है क्योंकि ये सेल्स बहुत छोटे हैं, और इस नर्सरी को बनाने के लिए हम क्लैडिंग मटेरियल यानी कि ऊपर में हमने प्लास्टिक डाला है, जिससे इसका टेम्परेचर भी ज़्यादा है तो ये जल्दी सूखते हैं।
इसलिए ये बहुत जल्दी सूख जाते हैं।
तो किस समय कौन सा क्लेडिंग मटेरियल यूज करना चाहिए, प्लास्टिक यूज करना चाहिए या फिर शेड नेट यूज करना चाहिए, इसके बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए हो तो आप आई बटन पर क्लिक करके भी आप देख सकते हैं। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, तो वो आप वीडियो देख सकते हैं, उससे भी आपको काफ़ी जानकारी मिलेगी। ये नर्सरी सिर्फ 12 दिनों के बाद आप देख सकते हैं, 12 दिनों के बाद ये पौधे कितने बड़े तैयार हो गए हैं। तो इस मेथड में पौधे अच्छे तैयार होते हैं और जल्दी भी तैयार होते हैं। आप देख सकते हैं सिर्फ 12 दिनों के बाद पौधे कितने अच्छे तैयार हुए हैं। इस स्टेज में यानी 12वें दिन और 20वें दिन हमें सोल्यूबल फर्टिलाइज़र एन पी के उन्नीस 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 का इरिगेशन वाटर के साथ मिलाकर हमें इसका सिंचाई करना चाहिए। इसके लिए हम 3 ग्राम प्रति लीटर पानी की दर से एन पी के लेते हैं और इस प्रकार से हम इसका सिंचाई करते हैं। इससे पौधों का ग्रोथ बहुत ही अच्छा होता है और इसका रिज़ल्ट आपको तुरंत देखने को मिलेगा। एक दो दिन में आपको इसका रिज़ल्ट देखने को मिलता है कि पौधे किस प्रकार से तैयार होते हैं। 21 से 30 दिन के अंदर पौधे तैयार हो जाते हैं। टमाटर का पौधा तो बहुत जल्दी तैयार हो जाता है, वो 20 दिन के अंदर में तैयार हो जाता है। इसके बाद आप इसको ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। मिर्च में थोड़ा समय लगता है, उसमें 25 से 30 दिन लग जाता है। तो आप एन पी के का प्रयोग ज़रूर करें। आप देख सकते हैं 20 दिनों के बाद ये हमारा टमाटर का पौधा बिल्कुल भी ट्रांसप्लांटिंग के लिए तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं पौधे कितने स्वस्थ हैं और कितने बड़े हो गए हैं। सिर्फ 8 दिनों के अंदर में इसका कितना ग्रोथ हो चुका है आप देख सकते हैं। 8 दिन पहले हमने इस पे एन पी के का घोल चलाया था, उसके बाद अब रिज़ल्ट आपके सामने है। किसान भाइयों, अब ट्रांसप्लांटिंग करने से पहले हमें इसका हार्डनिंग करना होगा। हार्डनिंग करना होगा मतलब बाहर के जो वातावरण है उसके अनुकूल बनाना होगा। अगर हम अनुकूल नहीं बनाते हैं, हार्डनिंग नहीं करते हैं और सीधे ट्रांसप्लांट कर देते हैं तो पौधे मरने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि अभी यह एक प्रोटेक्टेड इन्वायरमेंट में है। हार्डनिंग करने के लिए अभी जो ऊपर में इसका प्लास्टिक लगा हुआ है उसे हम पहले दिन 2 से 3 घंटे के लिए हटाते हैं, फिर अगले दिन कुछ ज़्यादा समय के लिए और 3 से 4 दिनों तक ऐसा करने के बाद हम इसे खेत में ट्रांसप्लांट कर देते हैं। किसान भाइयों, आशा करता हूं कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको प्रो ट्रे में नर्सरी उगाने पर किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी और यह वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। किसान भाइयों, अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। किसी तरह का कोई क्वेश्चन हो या फिर कोई सजेशन देना चाहते हो तो कमेंट कर सकते हैं और इस चैनल पर अगर आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। फिर मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ।